2008 में जिस आईपीएल की शुरुआत हुई थी और 2008 में जो 8 टीमें आईपीएल खेल रही थी, उन आठों कप्तान को हमने आज स्क्रीन पर जगह दिया है और हमने सोचा कि चलिए आपको महेंद्र सिंह धोनी की काबिलियत और महेंद्र सिंह धोनी का ओहदा और महेंद्र सिंह धोनी के ऑरा के बारे में समझाते हैं और समझाते हैं कि कैसे जब 2008 में 8 कप्तान बनाए गए थे, 8 टीमों का गठन हुआ था, तो 8 अलग अलग लोग कप्तानी करने तो आए थे, लेकिन आज जब 15 साल बाद 2023 में हम खड़े हैं, तब महेंद्र सिंह धोनी के अलावा उस टीम का कप्तान वो व्यक्ति है ही नहीं, या फिर आप ये कह लीजिए कि वो आदमी क्रिकेट छोड़ चुका है, क्रिकेट से संन्यास ले चुका है। और महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसा खिलाड़ी जो 2008 में चेन्नई सुपर किंग्स को लीड कर रहे थे, आज भी लीड कर रहे हैं और पता नहीं अगर वो चाहें तो कितने और सालों तक लीड कर सकते हैं। वैसे कहा जा रहा है कि धोनी का ये आखिरी आईपीएल है, इसीलिए इस स्टोरी पर चर्चा करनी जरूरी है। महेंद्र सिंह धोनी सरीखा खिलाड़ी बहुत कम पैदा होता है। कई लोगों ने तो कहा है कि एक सदी में एक ही धोनी पैदा होता है। और स्क्रीन पर जो आपको महेंद्र सिंह धोनी दिख रहे होंगे, सौरव गांगुली दिख रहे होंगे, वीरेंद्र सहवाग दिख रहे होंगे, सचिन तेंदुलकर दिख रहे होंगे और अगले स्लाइड में आपको युवराज सिंह दिख रहे हैं, राहुल द्रविड़ दिख रहे हैं, यहां पर वीवीएस लक्ष्मण है और यहां पर शेन वॉर्न है। ये 8 टीमों के 8 कप्तान हैं और इन 8 कप्तानों के बारे में जब चर्चा होगी तो कहा जाएगा कि 2008 के बाद कब किसको कप्तानी से हटना पड़ा। हम इतने डेटा और आंकड़ा में नहीं जाएंगे, लेकिन एक डेटा है और वो डेटा कहता है कि महेंद्र सिंह धोनी वो आदमी जो टिका रहा और वो आदमी जो 15 साल बाद भी अगर अपनी टीम का नेतृत्व कर रहा है, तब इस आदमी में कुछ ना कुछ ऐसा है जो अन्य खिलाड़ियों में नहीं है। महेंद्र सिंह धोनी थे चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान, सौरव गांगुली थे कोलकाता के कप्तान, वीरेंद्र सहवाग थे दिल्ली डेयरडेविल्स के कप्तान, सचिन तेंदुलकर थे मुंबई इंडियंस के कप्तान, आगे बढ़िए युवराज सिंह थे पंजाब के कप्तान, राहुल द्रविड़ थे बेंगलोर के कप्तान, शेन वार्न राजस्थान के कप्तान और भाई साहब वीवीएस लक्ष्मण थे उस वक्त के डेक्कन चार्जर्स के कप्तान, जो अब नाम बदल चुका है। अब समझिए इस बात को, 15 साल के बाद अगर हम देखें तो ना युवराज सिंह दिखेंगे ना राहुल द्रविड़ दिखेंगे। राहुल द्रविड़ तो कोच बन गए भाई साहब, वीवीएस लक्ष्मण कमेंटेटरी करते हैं। उसके बाद शेन वॉर्न, शेन वॉर्न के बारे में सबको पता है, वो इस दुनिया से जा चुके हैं। इसके बाद आइए सौरव गांगुली पर, बीसीसीआई में है। उसके बाद सचिन तेंदुलकर छोड़ चुके हैं सब कुछ, इसके बाद वीरेंद्र सहवाग छोड़ चुके हैं सब कुछ। लेकिन 8 लोगों में से एक ऐसा व्यक्ति जो 15 साल से अडिग है, टिका हुआ है, अपनी काबिलियत को साबित करता रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी है। और इस बार का आईपीएल जब मार्च में 31 मार्च से शुरू होगा तो सोच लीजिए कि क्या माहौल होगा। वो आदमी जो अपनी टीम को कई बार, लमसम सारे बार प्लेऑफ्स में पहुंचा चुका है, 4 बार आईपीएल अपनी टीम को जिता चुका है, वो आदमी जब 15 साल के बाद भी अपनी टीम की कप्तानी करने उतरेगा तो सारे लोगों को लगेगा कि महेंद्र सिंह धोनी भाग्य लेकर तो आए भी थे, लेकिन मेहनत, हुनर, जज्बा, दृढ़ इच्छा शक्ति लेकर भी आए थे।
Mahendra Singh Dhoni वो खिलाड़ी जिसको लोग कहते हैं कि अगर आप अंडर 19 की टीम को भी महेंद्र सिंह धोनी को दे दीजिएगा, कप्तानी महेंद्र सिंह धोनी को सौंप दीजिए, महेंद्र सिंह धोनी उस टीम को प्लेऑफ तक पहुंचाने का काबिलियत रखते हैं। वो जानते हैं कि कौन सी खिलाड़ी से कब क्या निकलवाना है, कौन सा खिलाड़ी कब उनके काम आ सकता है। और आज अगर आईपीएल इतना विश्व भर में मशहूर हो चुका है तब इसमें धोनी का योगदान बहुत ही ज्यादा है। आप बात करिए धोनी की, धोनी 15 सालों से टीम की अगुवाई कर रहे हैं। आप बैटिंग बोल दीजिए, आप बॉलिंग बोल दीजिए, आप विकेट कीपिंग कहिए, आप फील्ड प्लेसमेंट कहिए, आप कप्तानी कहिए, आप प्रेशर हैंडल करने का तरीका कहिए, आप कैप्टन कूल कहिए, हर जगह महेंद्र सिंह धोनी का नाम नंबर 1 पर आएगा। एक शब्द जो मैं भूल गया, जो अभी याद आ रहा है, आप फिनिशर कहिए तो आपके जहन में सिर्फ एक नाम आएगा और वो नाम है महेंद्र सिंह धोनी का। देखिए, सौरव गांगुली की हम बेइज्जती नहीं कर रहे हैं, वीरेंद्र सहवाग को हम बुरा नहीं कह रहे हैं, सचिन पाजी तो क्रिकेट के भगवान कहे जाते हैं तो बुरा कहने का सवाल ही नहीं उठता है। लेकिन धोनी में कुछ ऐसा है जो अन्य खिलाड़ियों में नहीं है। धोनी ने वो करके दिखाया है जो विश्व भर के कई खिलाड़ी ऐसा कर सकते थे, कई लोगों ने अनुमान तक लगाया, लेकिन धोनी उस लेवल तक पहुंचे हैं जहां कोई नहीं पहुंच पाया। आप एक बार सोच कर देखिए, 2008 से लेकर 2023 तक लगातार किसी टीम का कप्तानी करना, उस टीम का मैनेजमेंट उस कप्तानी से खुश है, उसके प्लेयर्स धोनी को भगवान सरीखा मानते हैं, ये कैसे संभव है? ये संभव है, संभव करके दिखाया है महेंद्र सिंह धोनी ने, और महेंद्र सिंह धोनी पर इसीलिए बातचीत होती रहती है। अगला स्लाइड देखिए, देखिए यहां पर खड़े हैं युवराज सिंह, वो खिलाड़ी जो एक वक्त एक साल आईपीएल में सबसे महंगे बिके थे। अगले राहुल द्रविड़, उसके बाद देखिए राहुल द्रविड़ कोच बन चुके हैं और महेंद्र सिंह धोनी अभी भी सीएसके का कैप्टन है, सीएसके का कप्तानी कर रहे हैं और अच्छे तरीके से अपनी टीम को लीड कर रहे हैं। अगला देखिए वीवीएस लक्ष्मण कमेंटेटर बन चुके हैं, बहुत अच्छे खिलाड़ी थे अपने जमाने के, बहुत अच्छा बोलते भी थे। और उसके बाद शेन वॉर्न तो इस दुनिया में नहीं रहे। बाकी मतलब इस सबसे बड़ी बात यही है कि धोनी जो टीम को लीड कर रहे हैं, जिस तरीके से धोनी ने पिछले 15 सालों से अपने आप को कंट्रोल में रखा है, अपने फिटनेस पर ध्यान दिया है, अपने टीम को काबू में भी रखा है और अपनी टीम को जितवाने का हौसला भी दिया है, वो वाकई में बहुत शानदार है। आईपीएल का आगाज हो चुका है, डेट अनाउंस हो चुके हैं, सारे लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बस एक महीना और उसके बाद आईपीएल सब लोग देखेंगे, दिन रात देखेंगे, सोशल मीडिया पट जाएगा आईपीएल के खबरों से। लेकिन उससे पहले महेंद्र सिंह धोनी के काबिलियत और महेंद्र सिंह धोनी के पेशेंस पर चर्चा होनी जरूरी है। वो खिलाड़ी जो रांची से निकलता है, विश्व पटल पर रांची के नाम को अंकित करता है और ये दावा करता है कि देखिए हम आ गए हैं और हमको हटाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। धोनी के ओहदा का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि सीएसके का मालिक जो है, सीएसके के जो टीम मैनेजमेंट के लोग हैं, वो कहते हैं कि ये धोनी बताएंगे कि उनको कब तक खेलना है। सीएसके मैनेजमेंट ये तय नहीं कर सकता है कि धोनी कब बाहर जाएंगे या कब रहेंगे।
धोनी ने यह हासिल किया है और धोनी का यह हासिल इतना शानदार, इतना भयंकर है कि पूरे विश्व क्रिकेट में धोनी का एक अलग नाम लिया जाता है। क्रिकेट को एक तरीके से उन्होंने परिभाषित किया। टेक्निक ना हो, टेक्निक हो, उससे कोई मतलब नहीं, धोनी ने रिजल्ट्स दिया है। इकलौते विश्व के कप्तान जिनके पास तीनों आईसीसी का कप है और धोनी 15 सालों से जिस तरीके से सीएसके को लीड कर रहे हैं वो अपने आप में बेमिसाल है। बाकी धोनी पर आपकी क्या राय है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। फिर हम जल्दी मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।